Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर और Daily Current Affairs के सेशन में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज है 5 October, बहुत ही बेहतरीन दिन है। क्यों, ये आप अभी अभी आप लोगों को पता चल जाएगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी Queries है वो मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही लेक्चर की pdf विद आंसर्स आप लोगों को Deepak Indora official Telegram channel पर अवेलेबल करवा दी जाती है और वहाँ पर आपको हर MCQ के लिए क्विज जो है वो अवेलेबल रहता है। तो आप लोगों को वो क्विज जरूर अटेम्प्ट करना है और चैनल को ज्वाइन करना है। चलिए, बेहतरीन दिन है, वर्ल्ड टीचर्स डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है 5 October को, जबकि नेशनल टीचर्स डे 5 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक इसी प्रकार यदि हम लोग Hindi दिवस की बात करें तो Hindi दिवस जो है वो 14 ऑफ सितंबर को नेशनल लेवल पर सेलिब्रेट किया जाता है, जबकि 10 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है इंटरनेशनल लेवल पर। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं वर्ल्ड टीचर्स डे की। सबसे पहले आप लोग को ध्यान रखना है कि इस बार जो इसकी थीम है वो है teachers at the heart of education recovery. ये इस बार की थीम है। ठीक है, तो थीम पूछना तो काफी मुश्किल है, लेकिन जहाँ तक हो सकता है कि वो डेट जो है वही पूछता है वर्ल्ड टीचर्स डे की। इसको सबसे पहले शुरू किया गया था 1994 से सेलिब्रेट करना, तो सबसे पहले 1994 के अंदर इसको सेलिब्रेट किया गया था। तो आप लोग जरूर याद रखना, 5 October वर्ल्ड टीचर्स डे जो है वो सेलिब्रेट किया सकता, किया जाता है। क्या आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताते हैं, बता सकते हैं कि 5 सितंबर को जो नेशनल टीचर्स डे सेलिब्रेट किया गया था उसकी थीम क्या थी, वो मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं आज के बहुत ही बेहतरीन सेशन को। भारत सरकार की नई खेल सचिव जो है स्पोर्ट्स सेक्रेटरी, वो कौन अपॉइंट की गई हैं? तो रिसेंटली आपको पता होगा कि इस पद पर नई जो अपॉइंटमेंट हुई है वो सुजात, अ, सुजाता चतुर्वेदी की न्यू अपॉइंटमेंट यहाँ पर हुई है। 1989 बैच की ये आईएएस ऑफिसर है, बिहार कैडर इनका है और रिसेंटली स्पोर्ट्स सेक्रेटरी जो है वो अपॉइंट की गई है। देखिए, जितना भी सेक्रेटरी लेवल की ये जो पोस्ट है उस पर हमेशा आईएएस ऑफिसर्स को ही अपॉइंट किया जाता है। इन्होंने रिप्लेस किया है रवि मित्तल को। ठीक है, चलिए यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि सुजाता चतुर्वेदी जो हैं वो इससे पहले additional secretary in the department of personnel and training के अंदर ये इस पोस्ट पर रह चुकी हैं और पिछले साल अप्रैल से खेल सचिव यानी कि स्पोर्ट्स, अ, सेक्रेटरी के जो पद की जिम्मेदारी संभाल रहे थे, अ, मित्तल, उनके निर्देशन के अंदर ही अभी रिसेंटली ओलंपिक और पैरा ओलंपिक जो थे वो कंडक्ट करवाए गए थे और उसी, उन्हीं की बदौलत जो है ओलंपिक के अंदर भारत की 48 रैंक और पैरा ओलंपिक के अंदर ट्वेंटी फोर्थ रैंक जो है वो इंडिया की आई थी। कुछ हम लोग फैक्ट्स की बात कर लेते हैं। कैबिनेट सेक्रेटरी जो है वो राजीव गाबा हैं, फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला हैं, होम सेक्रेटरी अजय कुमार भल्ला हैं, डिफेंस सेक्रेटरी अजय कुमार हैं। इसके साथ में ही फाइनेंस सेक्रेटरी जो हैं वो है टीवी सोमनाथन। मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि एक रुपए का जो नोट है इस पर साइन जो है वो किसके होते हैं, सिग्नेचर जो है वो किसके होते हैं, मुझे जरूर बताइएगा। इजी क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक्ट्रेस है कंगना रनौत, रिसेंटली इनको अपॉइंट किया गया है as a brand ambassador one district one product के लिए। ठीक है, तो कौन से स्टेट के द्वारा इनको अपॉइंट किया गया है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। देखिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ये जो योजना है इसके तहत आप लोगों ने देखा होगा कि कई सारे स्टेट्स के प्रोडक्ट्स को जीआई टैग जो है वो दिया गया है। इसमें होता क्या है कि एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो भी फेमस प्रोडक्ट है उसको थोड़ा सा इनिशिएट किया जाता है, उसको जो फाइनेंशियली हेल्प है वो की जाती है और इसके लिए एक मार्केट जो है वो डेवलप किया जाता है, जिसके तहत ये प्रोडक्ट जो है वो काफी फेमस हो जाता है। यहां आप लोग न्यूज देख सकते हैं कि Kangana Ranaut to be brand ambassador of Yogi Adityanath flagship ODOP scheme. बहुत ही बेहतरीन स्कीम है। तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट जो है वो अभी इसको काफी प्रमोट कर रही है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को। ठीक है, चलिए यहां आप लोग देख सकते हैं कि यूपी के अंदर भारत के सर्वाधिक डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो वो हैं 75 डिस्ट्रिक्ट्स और सबसे ज्यादा लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा सीट जो हैं वो भी कहां पर स्थित हैं, यूपी के अंदर ही स्थित हैं। और वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत ही क्या किया जाता है, उस प्रोडक्ट को इतना प्रमोट किया जाता है कि उसके लिए एक औद्योगिक यानी कि इंडस्ट्री जो है वो भी डेवलप की जा सके। उत्तर प्रदेश की यदि हम लोग बात करें तो इसका फॉर्मेशन की डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, 24 जनवरी 1950 को, और यही वो डेट है जिस समय कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की सबसे अंतिम बैठक जो थी ट्वेल्थ सेशन की वो कंडक्ट करवाई गई थी। तो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के लिए कुल 12 सेशन जो थे वो कंडक्ट करवाए गए थे, 165 मीटिंग्स कंडक्ट करवाई गई थी और सबसे अंतिम जो बैठक है वो 24 जनवरी 1950 को आयोजित करवाई गई थी। इसके बाद में 25 जनवरी को एक सदस्यीय सिंगल मेंबर जो है वो इलेक्शन कमीशन का गठन किया गया था, ये भी आप लोग जरूर याद रखना। और इसीलिए भारत के अंदर इलेक्शन या हम लोग कहें वोटर्स डे जो है, मतदाता दिवस, वो 25 जनवरी को ही सेलिब्रेट किया जाता है। इसके बाद में 26 जनवरी 1950 को कॉन्स्टिट्यूशन जो था वो फुल्ली अप्लाइड या इंप्लीमेंट हो चुका था इंडिया के अंदर। ये फैक्ट जो है वो आप लोग डेट वाइज जरूर याद रखना। अच्छा, यहाँ पे 24 जनवरी की बात है, क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं कि 22 जनवरी 22 जनवरी 1947 को 22 जनवरी 1947 को कौन सी समिति जो थी, या हम लोग कहें कि कौन सा प्रस्ताव जो था वो स्वीकार किया गया था, मुझे आप लोग ज़रूर बताना। और ये डेट जो है वो एग्ज़ाम में ज़रूर पूछी जाती है। डिस्ट्रिक्ट्स हैं यूपी के अंदर 75, कैपिटल है लखनऊ, चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, चीफ जस्टिस जो हैं वो है Munishwar Nath Bhandari, acting chief justice of Uttar Pradesh. Allahabad high court जो है वो विश्व का हम लोग कह सकते हैं एशिया का सबसे बड़ा हाईकोर्ट कौन सा है, वो है इलाहाबाद हाईकोर्ट। यहाँ पर जजेस की संख्या सर्वाधिक है। सुप्रीम कोर्ट में अभी जजेस जो हैं वो 33 हैं, जबकि मैक्सिमम हो सकते हैं कितने, 34 जो है वो मैक्सिमम हो सकते हैं। इलेक्शन सीट जो है लोकसभा की वो है 80, राज्यसभा सीट्स हैं 31, विधानसभा सीट 403 और लेजिस्लेटिव काउंसिल 100 जो है वो सीट्स हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल की। देखिए वैसे तो विधानसभा की जितनी सीट्स होती हैं उसका वन थर्ड जो है वो मिनिमम हो सकती है किसके अंदर, लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर। और जितनी जो है लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर सीट है उसका वन बाई सिक्स जो है उनको अपॉइंट किया जाता है या नॉमिनेट किया जाता है थ्रू गवर्नर। बढ़ते हैं हम लोग आगे। स्टेट सिंबल जो है यूपी का वो है स्टेट एनिमल की, स्टेट एनिमल जो है वो है बारहसिंगा, स्टेट बर्ड जो है वो है क्रेन, स्टेट ट्री आप लोग देख सकते हैं अशोक का पेड़ है, स्टेट फ्लावर प्लास का, स्टेट फ्रूट जो है वो है मैंगो, और यहाँ पर स्टेट स्वीट जो है वो बिल्कुल सीधी सादी क्या है, जलेबी है। फोक डांसेस जो हैं वो है रासलीला, झूला, कजरा। तो ये जो है फोक डांसेस आप लोग देख सकते हैं, नौटंकी है, जैता है। नेशनल पार्क की हम लोग बात करें तो दुधवा नेशनल पार्क जो है वो यूपी के अंदर स्थित है और टाइगर रिजर्व जो है वो है Amangarh tiger reserve and Pilibhit tiger reserve जो है वो यूपी के अंदर स्थित है। सेंचुरीज की बात करेंगे हम लोग तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं Chandraprabha wild life sanctuary, Hastinapur wild life sanctuary, Ranipur wild life sanctuary, फिर है नवाबगंज जो बर्ड सेंचुरी है वो स्थित है, सैंडी बर्ड सेंचुरी है, इसके साथ में ही सोर सरोवर जो है वो बर्ड सेंचुरी स्थित है। मुझे आप लोग ये बताइए कि सलीम अली, सलीम अली जो बर्ड सेंचुरी है वो कौन से स्टेट के अंदर स्थित है? सलीम अली जो बर्ड सेंचुरी है वो कौन से स्टेट में स्थित है? अगला क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट है कि निम्न में से किस संस्था ने राज्य पोषण प्रोफाइल, स्टेट न्यूट्रिशन प्रोफाइल जो है इसको लॉन्च किया है? तो रिसेंटली नीति आयोग के द्वारा 19 स्टेट्स के लिए ये प्रोफाइल जो है इसको लॉन्च किया गया है। आप लोगों को पता होगा कि यदि हम लोग न्यूट्रिशन की बात करें तो रिसेंटली मिड डे मील जो स्कीम है, मिड डे मील जो स्कीम है जिसको 1995 में नरसिम्हा राव की सरकार के द्वारा शुरू किया गया था, इसको चेंज करके पीएम न्यूट्रिशन स्कीम जो है वो कर दिया गया है। ठीक है, और जब न्यूट्रिशन की बात की जाती है तो हम लोग बात कर रिलेट करते हैं इसको किससे, एजुकेशन से रिलेट करते हैं, हम लोग इसको रिलेट करते हैं एम्प्लॉयमेंट से, क्योंकि जिस व्यक्ति के पास में अच्छा भोजन होगा वो अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सकेगा और उससे रोजगार के अवसर जो है वो भी बहुत ही बेहतरीन प्राप्त हो सकेंगे। तो 19 स्टेट के अंदर नीति आयोग के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। नीति की फुल फॉर्म है national institution for transforming India और इसका निर्माण 1 जनवरी 2015 के अंदर किया गया था। डेट आप लोग जरूर याद रखना। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि ऑल इंडिया जो रेडियो है इसके द्वारा ये बताया गया है कि NITI Aayog launches state nutrition profile for 19 states and union territory. ठीक है, और इसमें यह भी बताया गया है कि न्यूट्रिशन आउटकम जो हैं उसकी रिपोर्ट्स या इंडेक्सेस जो हैं उनको दर्ज किया गया है न्यूट्रिशन प्रोफाइल के आधार पर। ठीक है, चलिए NITI Aayog in collaboration with International Food Policy Research Institute, मतलब इसके अंदर ये एक इंस्टीट्यूट है, इसके साथ में Indian Institute of Population Sciences और UNICEF, Indian Institute of Economic Development, ये इतने सारे संस्थान जो हैं वो इसके अंदर शामिल हुए हैं, तब जाकर ये रिपोर्ट जो है वो तैयार हुई है। ठीक है, तो ये न्यूट्रिशन प्रोफाइल जो है इसके अंदर हम लोग बात करें डायबिटीज, हाइपरटेंशन, वेस्टिंग। वेस्टिंग का मीन्स है कि यदि मान लीजिए कि वजन के बराबर हाइट नहीं है तो उसको वेस्टिंग के अंदर काउंट किया जाता है। स्टनिंग में काउंट किया जाता है कि स्टनिंग में जैसे मान लीजिए हम लोग काउंट करते हैं किसको, वजन को तो काउंट किया जाता है वेस्टिंग के अंदर, और स्टनिंग के अंदर आ, हम लोग कह सकते हैं कि लंबाई जो है उसको काउंट किया जाता है। इसके साथ में ही ओवरवेट है, एनीमिया है यानी कि खून की कमी है, वो सब जो है उनकी प्रोफाइल तैयार की गई है। नीति आयोग की हम लोग बात कर रहे थे, एस्टेब्लिश किया गया था 1 जनवरी 2015 को। हेडक्वार्टर्स हैं न्यू दिल्ली के अंदर। चेयरमैन कौन है? प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो चेयरपर्सन हैं। वाइस प्रेसिडेंट राजीव कुमार हैं। सीईओ जो है वो अमिताभ कांत है। हाल ही में किस संस्थान ने भारत में कॉर्निया प्रत्यारोपण का पहला विकल्प जो है वो विकसित किया है? तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हैदराबाद के द्वारा ये विकल्प जो है ऑप्शन वो तैयार किया गया है। तो कॉर्निया ट्रांसप्लांट के लिए क्या इसका ये जो है विकल्प वो क्या हो सकता है, यहां पर सबसे पहले हम लोग को डायग्राम जो है वो समझने की जरूरत है। यहां पर देखिए आइरिस, लेंस, ठीक है, इसके साथ में ही कोरोना कॉर्निया जो है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो कॉर्निया जो है वो आउटर मोस्ट लेयर होती है किसी भी आई की। तो यदि इसको रिप्लेस करना है तो ऐसा कोई जेल जो है वो निर्मित किया जाए या फिर ऐसी कोई संरचना है जो कि इसको प्रोटेक्ट करे। इसीलिए एक नया हाइड्रोजेल जो है वो निर्मित किया गया है आईआईटी हैदराबाद के द्वारा। इसमें होगा क्या कि जैसे मान लीजिए कोई भी इंजरी हुई है तो उसमें सबसे पहले इमीडिएटली इस जेल को वहाँ पर पेस्ट किया जाएगा, जिससे कॉर्निया जो है उसको डैमेज से बचाया जा सके और इसको यूज किया जा सकता है ह्यूमंस के अंदर और एनिमल्स जो हैं उनके लिए भी इसको यूज किया जा सकता है। और ये पूरा जितना भी रिसर्च हुआ है वो डॉक्टर फाल्गुनी पार्टी की अध्यक्षता के अंदर, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं आईआईटी हैदराबाद के अंदर, और उनकी अध्यक्षता में ही सारा रिसर्च प्रोग्राम जो है वो कंडक्ट करवाया गया है। बात करें हम लोग हैदराबाद की, तो 2020 यानी कि tree city of the world जो है वो किसको कहा जाता है? हैदराबाद को कहा गया है। इसके साथ में हैदराबाद मूसी नदी के किनारे पर स्थित है। सिटी ऑफ पर्ल जो है वो हैदराबाद को कहा जाता है। देखिए हैदराबाद की हिस्ट्री काफी पुरानी है, आप लोग को याद होगा ऑपरेशन पोलो। तो ऑपरेशन पोलो के तहत पुलिस कार्रवाई करके हैदराबाद को भारत के अंदर विलय किया गया था। टोटल तीन रियासतें थी, एक तो थी जम्मू एंड कश्मीर जिसको विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके भारत में मिलाया गया, फिर थी जूनागढ़ जहाँ पर रेफरेंडम करवाकर फिर भारत के अंदर मिलाया गया, और तीसरी कौन सी थी? हैदराबाद रियासत थी। ठीक है, चलिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि चार मीनार, ठीक है, गोलकोंडा फोर्ट, फलकनुमा पैलेस जो हैं वो यहाँ पर स्थित हैं काफी सारे। इसके साथ में ही नेहरू जूलॉजिकल पार्क जो है वो स्थित है, इसके साथ में हुसैन सागर लेक स्थित है, बिरला मंदिर, काफी सारे बहुत सारे यहाँ पर जो हैं वो देखने लायक स्थल स्थित हैं। निम्न में से कौन सी कंपनी एयर इंडिया की अधिग्रहण करेगी? तो टाटा सन्स के द्वारा अधिग्रहण किया जाएगा, किसका? एयर इंडिया का किया जाएगा। देखिए एयर इंडिया जो थी वो घाटे के अंदर तो चल ही रही थी, इससे पहले अप्रैल 2020 के अंदर भी इसकी बिडिंग जो थी वो निकाली गई थी, लेकिन ड्यू टू पेंडेमिक इसका किसी ने अधिग्रहण नहीं किया था। और इस बार ये कदम जो है वो टाटा सन्स के द्वारा उठाया गया है, क्योंकि 15 सितंबर इस बिड की लास्ट डेट थी, उससे पहले टाटा सन्स ने इसको जो है वो टेक ओवर कर लिया है। तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि काफी ज्यादा लॉस के अंदर चल रही थी। बिड को स्टार्ट किया गया था जनवरी 2020 में, फर्स्ट बिड जो थी वो 2021 के अंदर, लेकिन पेंडेमिक के चलते हुए इसको पोस्टपोन किया गया और अब जो थी इसकी अंतिम डेट 15 सितंबर डिसाइड की गई थी। टाटा ग्रुप की यदि हम लोग बात करें, एस्टेब्लिश किया गया था 1868 को, फाउंडर जमशेद जी टाटा जो हैं वो इसके क्या थे, फाउंडर थे, हेडक्वार्टर्स मुंबई के अंदर हैं, चेयरमैन जो हैं वो रतन टाटा हैं, ठीक है।
इसके साथ में ही एन चंद्रशेखरन जो है, वो इसके क्या है ये तो है आजीवन हो जाएँगे रतन टाटा। और यहाँ पर कार्यकारी जो है चेयरमैन एग्जीक्यूटिव वो कौन है? एन चंद्रशेखरन जो है, वो इसके चेयरपर्सन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट है। कल हमने न्यूज़ ऑफ़ द डे के अंदर भी कवर किया था। विश्व के सबसे बड़े खादी राष्ट्रीय ध्वज का उद्घाटन जो है, वो लद्दाख, यानी कि हम लोग कहें कि लद्दाख तो यूनियन टेरिटरी है और उसका एक डिस्ट्रिक्ट है लेह के अंदर इसका उद्घाटन किया गया है। काफ़ी बड़े डायमेंशंस के अंदर इस खादी के फ्लैग को तैयार किया गया है और भारत इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 22 जुलाई 1947 को सबसे पहले फ्लैग जो था इसको अडॉप्ट किया गया था, इसलिए 22 जुलाई को क्या मनाया जाता है? नेशनल फ्लैग एडॉप्शन डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। ये थ्री रेशो टू के अंदर इसको बनाया जाता है हमेशा। यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि लद्दाख के अंदर विश्व का सबसे बड़ा खादी का नेशनल फ्लैग जो है वो निर्मित किया गया है और इसे निर्मित किया गया था 2 अक्टूबर 2021 को इसको इनॉग्रेट किया गया था गांधी जयंती के ऊपर। ठीक है, यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि आर के माथुर जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, कहाँ के? लद्दाख के हैं, जिन्होंने 2 अक्टूबर 2021 को इसको इनोग्रेट किया और ये विश्व का सबसे बड़ा क्या है, नेशनल फ्लैग है जो कि खादी के द्वारा निर्मित किया गया है। पूरे यदि हम लोग इसकी लेंथ देखें, डायमेंशंस को देखें, तो इसकी जो लेंथ है वो है 225 फीट है, विड्थ जो है वो है 150 फीट और वेट जो है वो है 1400 किलो। मतलब हम लोग कहें कि एक टन और 400 केजी जो है वो इसका वेट है। इसके साथ में ही सैंतीस सौ सैंतीस हजार पाँच सौ स्क्वायर फीट जो है ये इसका टोटल एरिया है और इसको बनाने में 49 डेज जो है वो लगे हैं। तो काफी मेहनत से इसे तैयार किया गया है। देखिए, खादी को तो हमें प्रमोट करना ही करना चाहिए। इसके साथ में ही एक नारा है वोकल फॉर लोकल, ठीक है, याद रखना वोकल फॉर लोकल ये नारा दिया गया था, इसको आप लोगों को याद रखना है। तो वर्ल्ड के अंदर सबसे बड़े क्या हैं, जैसे हम लोग बात करें कि विश्व का सबसे बड़ा कार्बन एब्जॉर्प्शन प्लांट जो है उसका नाम है ओरछा प्लांट। इसके साथ में ही world largest floating solar farm जो है वो सिंगापुर के अंदर स्थित है। वर्ल्ड लार्जेस्ट लेक जो है वो कैस्पियन सागर लेक है। फिर which is the world largest river island, Majuli river island है जो कि ब्रह्मपुत्र नदी पर आसाम के अंदर स्थित है। The world largest fresh water lake जो है वो है कौन सी, सुपीरियर लेक। तो मीठे पानी की झील पूछी जाए तो सुपीरियर विश्व की सबसे बड़ी झील है, जबकि खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, कैस्पियन सागर झील है, और ये यूरोप और एशिया के बीच में बाउंड्री भी बनाती है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कैस्पियन सागर से कौन-कौन सी कंट्रीज टच करती हैं, ये क्वेश्चन 2019 के अंदर सिविल सर्विसेज के प्रीलिम्स के अंदर भी पूछा गया था। रेटिंग्स एजेंसी क्रिसिल के नए एमडी और सीईओ जो हैं वो कौन बने हैं, तो क्रिसिल के नए एमडी और सीईओ जो हैं वो बनाए गए हैं अमीश मेहता। बात करें हम लोग क्रिजाल की तो एक रेटिंग एजेंसी है। जैसे हम लोग कई बार बात करते हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, कि आरबीआई के अकॉर्डिंग इतनी रहेगी, एसबीआई के अकॉर्डिंग इतनी रहेगी, तो वैसे ही क्रिजाल एक संस्था है जिसकी स्थापना 1987 के अंदर की गई थी और मुंबई के अंदर इसके हेडक्वार्टर है। ठीक है, तो एक रेटिंग एजेंसी है। फुल फॉर्म आप लोगों को जरूर याद रखनी चाहिए, credit rating information service of India limited. तो क्रिजाल की ये फुल फॉर्म है। कई बार वनडे एग्जाम्स के अंदर ये फुल फॉर्म जो है वो पूछ ली जाती है। इन्होंने रिप्लेस किया है आसू सुयास जो हैं इनको रिप्लेस किया है और इसको ऑन किसने किया है, एस एंड पी जो कंपनी है इसके द्वारा इसको ऑन कर लिया गया है। ठीक है, तो यहां पर हम लोग बात करें तो क्रिजाल जो है वो रेटिंग एजेंसी तो है ही, इसके साथ में नए इनोवेशंस, नए रिसर्च, इसके लिए भी क्या करती है ये रिपोर्ट जो है वो जारी करती है। क्रिजाल 1987 के अंदर इसको एस्टेब्लिश किया गया था, हेडक्वार्टर्स मुंबई के अंदर है। अमीश मेहता जो है वो new MD and CEO appoint किए गए हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आए दिन जो है वो चक्रवात आते रहते हैं। तो इस बार शाहीन जो तूफान है ये टकराया है गुजरात और महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के तट से, और ये नाम जो है वो किसके द्वारा दिया गया है, तो कतर के द्वारा ये नाम दिया गया है। देखिए जहां तक नेम देने की बात है तो इसको आप लोग समझ लीजिए कि इंडियन ओशियन के टचिंग कंट्रीज जितने भी हैं उनके द्वारा, यानी कि तेरह कंट्रीज का एक ग्रुप है, उनके द्वारा नाम जो है वो ऑलरेडी पूरे एक साल के लिए सुझा दिए जाते हैं और उनमें से ही बारी-बारी जो नाम है वो रखे जाते हैं। और इस बार बारी थी किसकी, कतर की, और शाहीन जो नाम रखा गया है वो किसके द्वारा रखा गया है, कतर के द्वारा। आप लोगों को यह भी पता होगा कि शाहीन से पहले गुलाब एक साइक्लोन आया था और इसका नाम जो था वो पाकिस्तान के द्वारा रखा गया था। तो क्या ये ऑर्डर जो है फॉर्मेट उसको हम लोग देख सकते हैं? बिल्कुल आप लोग यहां पर देखिए कि जैसे निसर्ग जो था वो बांग्लादेश के द्वारा रखा गया था और इस वर्ष 2020 के अंदर जो पहले सबसे पहले जो तूफान आया था वो म्यांमार के द्वारा रखा गया था। नाम क्या था उसका, तोकते जो था वो इसका नाम था। फिर यास रखा गया था ओमान के द्वारा, गुलाब रखा गया था पाकिस्तान के द्वारा, और यहां पर आप लोग देख सकते हैं शाहीन जो है नाम रखा गया है कतर के द्वारा। अगला जो आएगा वो जावद आएगा, जावद आएगा और सऊदी अरब के द्वारा नाम रखा जाएगा। तो तेरह टोटल यहां पर कंट्रीज हैं और उनके द्वारा लगभग आठ नाम जो हैं वो यहां पर सुझाए गए हैं। ठीक है, तो रिसेंटली ये जो शाहीन है वो महाराष्ट्र और गुजरात का जो कोस्टल एरिया है यहां पर आकर ये टकराया है। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि चीफ हाइड्रोग्राफर जो है वो इंडिया के अंदर कौन अपॉइंट किए गए हैं। काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो अधीर अरोड़ा जो हैं वो वाइस एडमिरल हैं, इनको ही चीफ हाइड्रोग्राफर जो है वो अपॉइंट किया गया है। का क्या काम है इनका?
आप लोग को पता होगा कि जब भी समुद्रों के अंदर तूफान आते हैं, कोई भी मान लीजिए सबमरीन मूव करती है one place to another place, तो वहां पर किसी भी जो वाटर बॉडी है इसकी हाइड्रोग्राफी जानना काफी ज्यादा जरूरी है। इसीलिए यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि वाइस एडमिरल अरोरा जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है यहां पर, और ये इंडियन नेवी के अंदर इन्होंने ज्वाइन किया था 1985 के अंदर, ठीक है। तो इन ये क्या करेंगे कि जो इंडियन ओशियन है, इंडियन ओशियन के अंदर हाइड्रोग्राफी का क्या करेंगे, सर्वेक्षण करेंगे। आईएनएस सतलुज की कमान में रहते हुए वह 2004 में सुनामी के बाद सबसे पहले मानवीय सहायता और आपदा राहत कार्यों के लिए श्रीलंका के गाले बंदरगाह पर पहुंचे थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, national financial reporting authority NFRA के नए अध्यक्ष जो हैं वो कौन बनाए गए हैं? तो अशोक कुमार गुप्ता जो हैं वो न्यूली अपॉइंट किए गए हैं chairman of national financial reporting authority. तो फाइनेंस से रिलेटेड जो भी उतार चढ़ाव होता है इसके लिए सारा डेटा जो है वो इसी संस्थान के द्वारा तैयार किया जाता है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि अशोक कुमार गुप्ता जो हैं उनको अपॉइंट किया गया है, इनको एडिशनल चार्ज जो है वो दिया गया है। पहले से ही जो है वो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर वर्क कर रहे हैं, ठीक है। अब इनको क्या दिया गया है, एडिशनल चार्ज दिया गया है। इनसे पहले जो थे वो आर श्रीधरन इसके प्रेसिडेंट थे और इन्होंने अपने पद से जो था वो रिसेंटली इस्तीफा दिया और ज्वाइन किया अशोक कुमार गुप्ता के द्वारा। चलिए अगस्त के करंट अफेयर को हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। एक अगस्त को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो मुस्लिम वुमेन्स राइट डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। किन दो देशों की नौसेना के बीच में कॉर्पोरेट संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित हुआ है? तो इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में रिसेंटली इसको कंडक्ट करवाया गया था। भारतीय बिल भुगतान प्रणाली की नई मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो हैं सीईओ वो कौन बनाई गई है? तो नुपुर चतुर्वेदी जो हैं उनको अपॉइंट किया गया था। किस भारतीय ने बजट एयरलाइंस आकाशा को लॉन्च करने की घोषणा की है? तो राकेश झुंझुनवाला जो हैं इनके द्वारा ये घोषणा की गई थी। किस राज्य की सरकार ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में रजत पदक विजेता मीराबाई चानू को एएसपी नियुक्त किया था? तो मणिपुर से इनका संबंध है, तो और मणिपुर के द्वारा ही इनको ये अपॉइंटमेंट किया गया था। हाल ही में किस राज्य ने भारत में मनुष्यों में H5N1 का मामला दर्ज किया है? तो हरियाणा के अंदर ये जो मामला है बर्ड फ्लू का, ये दर्ज किया गया था। हाल ही में किस देश ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में नौका याच नामक नाम की अपनी सबसे बड़ी अंतरिक्ष प्रयोगशाला लॉन्च की है? तो रशिया के द्वारा ये कारनामा किया गया था। हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो Madgaon urban cooperative bank limited जो है इसका लाइसेंस रद्द किया गया था। कौन सा देश अगस्त महीने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अध्यक्ष होगा और आतंकवाद, समुद्री सुरक्षा और शांति व्यवस्था के खिलाफ लड़ाई के तीन प्रमुख क्षेत्रों में विभिन्न कार्यक्रमों की मेजबानी करेगा?
तो अगस्त के लिए ये जो मेजबानी है ये किसको दी गई थी? भारत को दी गई थी। तो मंथ ज़रूर आप लोग इसमें याद रखना। चार October के हम लोग करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। पिंक बॉल टेस्ट क्रिकेट 2021 में शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला जो है, वो स्मृति मंधाना बनी है। किस राज्य के चिन्नौर चावल को जीआई टैग दिया गया है तो वो है मध्य प्रदेश। अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी दिवस जो है वो एक October को सेलिब्रेट किया जाता है। सैकट पोर्टल को किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है तो ministry of social justice and empowerment के द्वारा लॉन्च किया गया है। आयुष निदेशालय के पहले महानिदेशक जो हैं, वो ई आर शेख जो हैं, वो बनाए गए हैं। श्रीलंका ने किस देश में निर्मित जैविक उर्वरकों के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है तो वो है China. Chronicle from the land of the happiest people on earth किसके द्वारा प्रकाशित की गई है? तो ये बुक जो है, वो वॉल शियोंका के द्वारा प्रकाशित की गई है। दिल्ली सरकार के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया एक पर्यटन ऐप, इसका नाम था देखो मेरी दिल्ली या सी माई दिल्ली। भारतीय रिज़र्व बैंक से संबंधित पीसीए ढांचे में पी का अर्थ जो है वो है प्रॉम्प्ट, मतलब प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन। किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने भारत में निर्माता शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया है तो फेसबुक के द्वारा इसे शुरू किया गया है। कल का हमारा StudyGlows क्वेश्चन था कि जम्मू कश्मीर की पहली महिला एयरफोर्स पायलट जो है, फाइटर पायलट, वो कौन बनी है? तो माव्या सुदान जो है वो जम्मू कश्मीर की पहली एयरफोर्स पायलट जो है वो अपॉइंट की गई थी। ठीक है, चलिए आज आप लोगों के लिए StudyGlows क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। जो भी करंट अफेयर का सेशन आज हम लोगों ने कवर किया है वो क्विज की फॉर्मेट में Deepak Indora official Telegram channel पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा, तो आप लोग इसे सर्च कीजिएगा और इसे ज्वाइन कीजिएगा और इस MCQ यानी कि क्विज जो है इसको जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता रहा है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन लेक्चर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.